दोस्तों कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों हमने पिछली वीडियो में schizophrenia के क्लासिफिकेशन को एक्सप्लेन किया था और हमने देखा था कि schizophrenia के कौन-कौन से सिम्टम होते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव। तो आज की इस वीडियो में schizophrenia पार्ट थ्री में हम उसी की आगे की चीज़ें डील करेंगे जो रिमेनिंग चीज़ें हमारी बची हुई है। तो आइए चलो देखते हैं। तो जो नंबर फर्स्ट पे हमारा है वो हमारे कॉम्प्लिकेशन इन schizophrenia, कि अगर हमें schizophrenia हो चुका है तो उसके बाद हमें कौन-कौन से कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, कि schizophrenia होने के बाद हमें कौन-कौन सी चीज़ें हो सकती हैं। सुसाइड अटेम्प्ट, पेशेंट जो रहेगा वो सुसाइड अटेम्प्ट करेगा। थॉट्स ऑफ सुसाइड, सुसाइड के बार-बार थॉट्स आना माइंड के अंदर। एनजाइटी डिसऑर्डर, एनजाइटी होगी उसको। डिप्रेशन, डिप्रेशन में चला जाएगा। सोशल आइसोलेशन, यानी कि समाज के तौर पे से अपने आप को बंद कर लेना, यानी किसी से बोलना ना किसी से बात करना, कुछ नहीं, बस अकेले रहना पसंद करेगा। फिर ओबेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, ओ सी टी, ये एक डिसऑर्डर होता है जिसमें पेशेंट्स अपने आइडियाज़ और थॉट्स को कंटिन्यू रिपीट पे रिपीट, रिपीट पे रिपीट उनको ही सोचता रहता है। अब जो हमारा है वो हमारा है डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया, कि अगर हमें schizophrenia हो सकता है तो कौन-कौन से डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया होता है। तो जो नंबर ए है वो हमारा आइडेंटिफाई कैरेक्टर सिम्टम, यानी कि सबसे पहला जो क्राइटेरिया होगा वो हमारा पेशेंट का कि आइडेंटिफाई करेंगे उसके कैरेक्टर सिम्टम्स को। उसमें क्या क्या देखेंगे, डिल्यूजन, यानी कि पेशेंट खुद बोलेगा कि मेरे को पीछे से कोई मारना चाहता है। हेलुसिनेशन, जो चीज़ें एग्जिट नहीं करती वो भी पेशेंट देखेगा। डिसऑर्गेनाइज्ड स्पीच एंड थिंकिंग, यानी कि सोचने की और समझने की जो क्षमता होती है वो डिसऑर्गेनाइज्ड हो जाती है। एबनॉर्मल मोटर बिहेवियर, जो मोटर बिहेवियर होगा वो एबनॉर्मल हो जाएगा। मोटर बिहेवियर में सब चीज़ें आ जाएंगी, कॉग्निटिव प्रोसेस जिसमें थिंकिंग प्रोसेस, परसेप्शन, लर्निंग, इन सारी चीज़ों में एबनॉर्मलिटीज आएगी। नेगेटिव सिम्टम, जो हमने पिछले वीडियो में देखे थे कि कौन-कौन से नेगेटिव सिम्टम्स आएंगे, ये सारी चीज़ें आइडेंटिफाई कैरेक्टर सिम्टम में हम देखेंगे। सेकेंड हमारा considering your life with others, work academy, interpersonal relationship और सेल्फ केयर पेशेंट्स की। How long symptoms have been appearing, और हम उन पेशेंट के सिम्टम्स को देखेंगे कितने दिन से हो रहा है। Rule out other possible culprit illness, <clears throat> और जो पेशेंट की जो इलनेस रहेगी उसको हम नोट करेंगे। Rule out of substance use, अगर schizophrenia पेशेंट्स को हो चुका है तो रूल आउट के हिसाब से हम पेशेंट्स को मेडिकेशन और फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट देंगे।
अब हम इसकी देखते हैं कि पैथोफिजियोलॉजी कि यानी कि schizophrenia किस कारण से होता है। तो एक छोटी सी पैथोलॉजी है कि द नेचुरल ऑफ schizophrenia, अगर नेचुरल एक schizophrenia पेशेंट्स के अंदर डेवलप्ड किस तरीके से होगा। तो सबसे पहले हमारा जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन और है इधर environmental, social and psychological factor, यानी कि schizophrenia जेनेटिकली हो सकता है या तो फिर सोशल या साइकोलॉजिकल भी हो सकता है, यानी कि किसी ब-, लड़के या लड़की को सोशली उसको दबाया जाता है, उसकी फ्रीडम को रोका जाता है, वो सारी चीज़ें से भी schizophrenia डेवलप होता है। तो जेनेटिकली और इन्वायरमेंटली इनके कारण होता है हमारे जो ब्रेन है न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट एबनॉर्मलिटीज, जो हमारी ब्रेन के जो <clears throat> न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट होता है उसमें एबनॉर्मलिटीज आने लगती है, जिसके कारण क्या होता है कि brain dysfunction, improper balance of chemical, जो हमारा ब्रेन का फंक्शन रहता है वो इनप्रॉपर हो जाता है, जिससे हमारे जो अंदर के केमिकल्स होते हैं, जो डोपामाइन और सीरोटोनिन जो केमिकल होते हैं जिनके कारण हमारे ब्रेन के अंदर बैलेंसिंग बना रहता है, वो, अ, डिसबैलेंस हो जाएंगे और उसके कारण पेशेंट में schizophrenia देखने को मिल सकता है। ये एक नेचुरल schizophrenia की पैथोफिजियोलॉजी होती है। अब इसके हम मैनेजमेंट देखते हैं। मैनेजमेंट में क्या है, ड्यूरिंग क्राइसिस पीरियड्स और time survive symptom hospitalisation may be necessary to ensure safety, proper nutrition, adequate sleep and basic hygiene. जब पेशेंट, अ, अ, क्राइसिस पीरियड यानी कि जब हॉस्पिटलाइजेशन में आएगा, सिम्टम्स हॉस्पिटलाइजेशन देखेंगे, तो सबसे पहले काम क्या रहेगा कि पेशेंट को प्रॉपर न्यूट्रिशन दे और, अ, उसकी जो स्लीप है वो पहले अच्छे से रखे, क्योंकि बहुत चांसेस में कोई, अ, ज़्यादा तर नहीं सोने के कारण भी schizophrenia के लक्षण होते हैं। तो सबसे पहले प्रॉपर न्यूट्रिशन देंगे, उसको जो प्रॉपर नीड रहेगी स्लीप की एट या सेवन आवर्स की वो पूरी करेंगे और एक बेसिक गुड हाइजीन उसको प्रोवाइड करते हैं। फिर साइकोलॉजिकल इंटरवेंशन, साइकोलॉजिकल इंटरवेंशन में क्या क्या चीज़ आ जाएगी, सोशल स्किल्स ट्रेनिंग। सबसे पहले पेशेंट को सोशल स्किल्स ट्रेनिंग देने पड़ेगी। This is focus improving communication, social interaction and improving the ability. इसमें क्या होगा कि जो हमारा पेशेंट होगा उसके जो इम्प्रूविंग करेंगे हम उसका कम्युनिकेशन, वे ऑफ कम्युनिकेशन, यानी कि पेशेंट को अच्छी अच्छी बातें बताएंगे कि उसको कम्युनिकेशन के थ्रू समझाने की कोशिश करेंगे। सोशल इंटरेक्शन मतलब कि प-, दूसरे लोगों से मिलजुल के रहने के लिए बोलेंगे या उसको मिलजुल के रह-, रखेंगे जिससे कि उसका जो schizophrenia डिप्रेशन के लक्षण है वो सारे कम हो सके। इम्प्रूविंग द एबिलिटी, ये सारी चीज़ों की हमें एबिलिटी इम्प्रूव करनी पड़ेगी। फिर हमारी फैमिली थेरेपी, This provide support and education of families. हमें पेशेंट्स के फैमिली को भी सपोर्ट करना है और पेशेंट को भी सपोर्ट करना है, और फैमिली को ये थेरेपी के तो, तौर पे हमें समझाना है कि पेशेंट्स के किस तरीके से बिहेव करे पेशेंट के साथ, किस तरीके से पेशेंट को रखे, क्योंकि पेशेंट schizophrenia में जाने के बाद वो नॉर्मल तो रहेगा नहीं कि जो अपन बोलेंगे कि ये काम कर लो तो वो कर लेगा। इसलिए हमें फैमिली मेम्बर को भी एजुकेट करना पड़ेगा कि आप पेशेंट के साथ ऐसे बिहेव करो कि जिससे वो आपकी बातें समझ पाए, या फिर एकदम जो हमें बच्चों की ट्रीटमेंट या केयर करते हैं उसके तरह नॉर्मली बिहेव करने के लिए बोलेंगे। फिर हमारी आ जाएगी इलेक्ट्रो कंवल्सिव थेरेपी, जिसे हम अधिकतम हम याद करते हैं कि हम जो हिंदी फिल्मों में ये जो फिल्म देखते हैं उसमें एक ताज लगा देते हैं जिसमें एक शोक लगाते हैं, उसी की तरह हम उसको याद करते हैं। इलेक्ट्रो कंवल्सिव थेरेपी क्या होती है कि जो हमारे जो इम्बैलेंस हो जाते हैं या बहुत कंडीशन में क्या होता है कि जो पेशेंट्स के अंदर के जो न्यूरॉन्स रहते हैं वो ठीक से सिग्नल पास आउट नहीं कर पाते, जिसके कारण भी हल्के हल्के लक्षण दिखने लगते हैं। तो इसमें क्या है कि for adult with schizophrenia who do not respond to drug therapy, electroconvulsive therapy ECT may be considered. ECT may be helpful from someone also has depression. जो एडल्ट्स होते हैं उनमें कभी-कभार ड्रग्स का रिस्पॉन्स अच्छे से नहीं आता है या आता भी नहीं, उस टाइम पे हम ईसीटी करवाते हैं, जिससे क्या होता है कि जो ब्रेन के जो न्यूरॉन्स होते हैं वो आ, सही से वर्क कर सके और उसके कारण पेशेंट ठीक होने के चांसेस उसके बढ़ जाए। ये उसी तरह होता है जब किसी को कार्डियक अरेस्ट आता है तो हम वो मशीन से उसको शॉक देते हैं जिससे कि हार्ट के एसी नोड और एवी नोड चार्ज हो सके। उसी तरह जो ब्रेन के न्यूरॉन्स होते हैं उसको शॉक देकर चार्ज करने का काम ये ईसीटी करती है, इलेक्ट्रो कंवल्सिव थेरेपी। तो आज के हमने वीडियो में देखा कि क्या-क्या schizophrenia के डायग्नोस्टिक और ये सारी चीज़ें होती है। तो आज यहाँ पे हमारा schizophrenia टॉपिक ख़त्म होता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो like, share and subscribe. Thank you.